आपको रितेश पांडे की जोड़ी किसके साथ सबसे अच्छी लगती है अक्षरा सिंग, आमरबाली दूबे या फिर काजल रागवारी वैसे भी आजकल रितेश पांडे की दसों उंगलियां घी में है और जिस रफ्तार से रितेश पांडे का करियर ग्राफ बढ़ रहा है ना गलत नहीं होगा कि पवन खेसारी और निरहुआ के बाद लोग रितेश पांडे को भोजपुरी का नेक्स सुपस्टार जरूर कहेंगे क्योंकि अगर रितेश पांडे अक्षरा सिंग के साथ एक्टिंग करते नजर आते हैं फिल्मों में तो वो पवन सिंग के लुक अलाइक लगते हैं साथ इस साथ अगर वो आमरपाली दूबे के साथ फिल्म में नजर आते हैं तो वो निरहुआ के लुक अलाइक लगते हैं और अब रिसेंटली वो काजल रागवानी के साथ नजर आ रहे हैं एक फिल्म में तो वो खिस सारी लाल यादों के लुक अलाइक लग रहे हैं जिसका फायदार रितेस पांडे को बहुत अच्छा हो रहा है। रितेस पांडे के साथ आज भोचपूरी की हर बड़ी हेरोईन काम करना चाहती है। उसके पीछे कारण ये बताया जा रहा है कि रितेस पांडे का सिर्फ और सिर्फ काम पे कॉंसेट्रेशन रहता है न कि फाल्तू के गौसिप में। यहां तक कि आपको हम ये बता दे कि पवन सिंग, दिनेस लाल यादो, निरहुआ और खेसारी लाल यादो के साथ भी रितेस पांडे के रिष्टे काफी बहतरीन हैं। जिसके चलते उनके केरियर में काफी फायदा हो रहा है। जो प्रडूसर, डिरेक्टर, खेसारी लाल यादो, पवन सिंग और निरहुआ को अपनी फिल्मों में साइन नहीं कर पा रहा है, तो उसकी पहली पसंद इस वक्त रितेस पांडे इसलिए बने हुए हैं। क्योंकि रितेस पांडे की फैन फालोइंग दिन दूनी राच चौगनी बर्ण साथ ही साथ उनकी फिल्मे भी अच्छा बिजनस करती हैं। और उनके एल्बम्स के गाने भी दर्शकों में अच्छी पकड़ बनाये हुए हैं। जिसका फायदा रितेस पांडे को समय समय पर मिलता रहता है। और यही कारण है कि रितेस पांडे आज सभी के चहीते स्टार बने हुए हैं। और यही आलम रहा तो रितेश पांडे आने वाले वक्त के पवन सिंग होगी भोजपुरी जगर की होट और मसालेदार वासिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल न पूरिये